दोस्तों, अभी आपको रिसेंटली पता होगा कि एक दिल्ली के स्टूडेंट ने JioHotstar.com, अब आपको पता है कि जियो ने हॉटस्टार को एक्वायर कर लिया, तो उसने JioHotstar.com पहले ही डोमेन जो है वो बुक करके रख लिया था अपने नाम पर। और उसके बाद दोस्तों उसने काफ़ी अच्छे पोस्ट में लिखा था कि आप मेरी स्टडी को जो है वो फाइनेंस कर दो और आप ये डोमेन ले लो। लेकिन यहाँ पर दोस्तों रिलायंस की टीम ने बोला कि नहीं, हम तुम पे केस करेंगे। तो भाई वो जो स्टूडेंट था वो भाई घबरा गया कि अब मैं क्या करूँ, अब तो कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ इस डोमेन लेने का, क्योंकि रिलायंस वैसे ही ले लेगी वो डोमेन उसके हाथ से। अब दोस्तों अब दोस्तों उस स्टूडेंट को किसी ने एडवाइस दी होगी या उसने अपना दिमाग लगाया कि उसने जो वो डोमेन था वो सेल कर दिया, और वो भी यूएई स्टूडेंट्स को। जी हाँ दोस्तों, वो दो स्टूडेंट को सेल कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर ये प्रॉब्लम है रिलायंस के लिए कि वो अब उसको लीगली उनसे ले नहीं सकती, मतलब उनको जो भी पैसे वो मांगेंगे उनको देने पड़ेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, ये जो JioHotstar.com वाला केस था, इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ होगी कि वो उसने दिमाग लगाकर यूएई में वो डोमेन बेच दिया। और अब रिलायंस के लिए ये प्रॉब्लम हो गई है कि अगर उसको JioHotstar.com use करना है अपने ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए, तो यहाँ पर उनको भारी रकम पे करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर उनको ये डोमेन चाहिए था तो उसी स्टूडेंट के साथ उनको नेगोशिएट कर लेना चाहिए था। बाकी आप इस न्यूज़ को लेकर क्या सोचते हो यार, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और वीडियो पसंद है दोस्तों लाइक जरूर कर देना।